क्लिक करो सब्सक्राइब बटन पे और प्रेस करो इस बेल आइकन पे ताकि आप देख सको वीडियो सबसे पहले। Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्ट्रिंग इंडेक्सिंग के बारे में। तो स्ट्रिंग इंडेक्सिंग बहुत ही सिंपल है। कोई वेरिएबल के अंदर आप कोई कैरेक्टर स्टोर करा रहे हैं, वो कैरेक्टर में टोटल जितने भी कैरेक्टर है, कोई भी कैरेक्टर को आपको प्रिंट कराना है तो हर कैरेक्टर की एक एक पोजीशन होती है, तो उसे कहते हैं स्ट्रिंग इंडेक्सिंग। तो चलो डायरेक्ट मैं आपको एक फाइल क्रिएट करता हूँ पाइथन की और एग्जीक्यूट करके दिखाता हूँ। तो मैं एक न्यू फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। तो जैसे इसके अंदर मैं नेम ले लेता हूँ एक वेरिएबल, उसके अंदर मैं मेरा नाम स्टोर करा देता हूँ। तो ये मैंने मेरा नाम स्टोर करा दिया। तो हर ये एम है zero M A H E N D A R, तो ये महेंद्र है। तो टोटल कैरेक्टर आप देख सकते हो, टोटल आठ कैरेक्टर है। तो हर कैरेक्टर की एक एक पोजीशन है, वो पोजीशन मैं आपको बता देता हूँ। तो आप देख सकते हो कभी भी पोजीशन स्टार्ट होती है ज़ीरो से और एंड जो आप देख सकते हो एंड जो भी नंबर आएगा, तो एम जो कैरेक्टर है वो इक्वल टू ज़ीरो पोजीशन पे और A equal to one position पे, H equal to two position, तो इस तरह कैरेक्टर स्टार्ट होता है। अब इसे प्रिंट कैसे कराना वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि प्रिंट यूज़ करना है, बहुत ही सिंपल स्ट्रिंग इंडेक्सिंग, ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है, बहुत ही नॉर्मल है। जैसे कि मैंने नेम, जो कि नेम के अंदर मेरा ये वेरिएबल स्टोर है। अब इंडेक्सिंग के लिए हम यूज़ करते हैं स्क्वायर ब्रैकेट। तो इधर जैसे कि मैं मुझे है ना एम प्रिंट कराना, तो मैं इधर ज़ीरो लिखूंगा और इसको सेव करूंगा, इसे रन करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो मेरा एम प्रिंट हो गया है। तो इस तरह कोई भी कैरेक्टर आप प्रिंट कराना चाहते हो इस, इसे करा सकते हो। जैसे कि मैं फिफ्थ कैरेक्टर प्रिंट कराना चाहता हूँ, इसे मैं सेव करता हूँ और रन करता हूँ, तो आप देख सकते हो डी प्रिंट हो गया। अब यदि आपको लास्ट कैरेक्टर प्रिंट कराना है, जैसे कि लास्ट वाला प्रिंट कराना और आपको नहीं पता इसका पोजीशन क्या है और लंबा सा आपने कोई सेंटेंस या वर्ड कुछ लिखा है, तो इसको प्रिंट कराने के लिए हम यूज़ करते हैं नेम, बाद में स्क्वायर ब्रैकेट माइनस वन। तो माइनस वन मतलब जो लास्ट का कैरेक्टर रहता है वो माइनस वन होता है। तो उसी तरह मैं इसे प्रिंट करा लेता हूँ, तो आप देख सकते हो लास्ट कैरेक्टर जो आर है वो प्रिंट हो गया है। तो इसका पोजीशन क्या होता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। लास्ट कैरेक्टर से स्टार्ट कोई भी पोजीशन होएगा तो, तो ये पोजीशन जो आप देख सकते हो minus one, minus two, minus three. तो आप पीछे से कभी भी पोजीशन काउंट करोगे या फिर कोई आप पीछे से पोजीशन प्रिंट करा रहे हो तो आपको माइनस वन या माइनस टू माइनस थ्री डालना पड़ेगा। तो जैसे मैं इधर माइनस थ्री डाल देता हूँ और इसे मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो आप देख सकते हो डी डी जो कि हमारा पहले जो आगे से पोजीशन हमारा ज़ीरो से स्टार्ट हुआ तो फाइव का डी प्रिंट हो गया, और माइनस थ्री जो मैंने पीछे से कैलकुलेट किया तो ये माइनस थ्री का डी प्रिंट हो गया। तो बहुत ही सिंपल था स्ट्रिंग इंडेक्सिंग। तो आप ये वीडियो को देखिए और इसे प्रैक्टिस कीजिए तो आपको सब चीज़ें समझ में आ जाएगी। और नेक्स्ट वीडियो में हम और भी चीज़ें बात करेंगे स्ट्रिंग के ऊपर। तो नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और बेसिक से लेके एडवांस पाइथन की playlist की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसका सोर्स कोड भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जाते थे वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इधर रेड कलर का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.